Good morning students. Today we are going to solve book exercises of chapter number 16 The Great Achievers. अब हम इस चैप्टर की जितने भी बुक एक्सरसाइजेस हैं हम उन्हें सॉल्व करेंगे। फर्स्ट एक्सरसाइज है complete the following web charts. ये आपके वेब चार्ट्स बने हैं, आपको इनको फिल करना है, ठीक है। तो पहला वेब चार्ट से वेब चार्ट है किसके बारे में? मदर टेरेसा के बारे में। आपको बताना है इनका जन्म कब हुआ था, ठीक है, इनको नोबेल प्राइज़ किस ईयर में मिला था और इनकी मृत्यु कब हुई थी, ठीक है। तो मदर टेरेसा का जन्म कब हुआ था? 1910 में, ठीक है। और इनको नोबेल प्राइज़ कब मिला था? कौन से ईयर में? 1979 में, ठीक है। और इनकी मृत्यु कब हुई थी? 1997 में, ठीक है। Now next web chart is Indira Gandhi. अब आपको बताना इंदिरा गांधी का जन्म कब हुआ था, इनको भारत रत्न कौन से ईयर में मिला था और इनकी भी मृत्यु कौन से ईयर में हुई थी, ठीक है। तो इनका जन्म हुआ था 1917 में, ठीक है, और इनको भारत रत्न मिला था 1971 में, ठीक है, और इनकी मृत्यु हुई थी 1984 में। नेक्स्ट वेब चार्ट है अब्दुल कलाम के बारे में, ठीक है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। इनका इनका जन्म कौन से ईयर में हुआ था, इनको पद्म भूषण किस ईयर में मिला था और ये इंडिया के प्रेसिडेंट कौन से साल में थे, ठीक है, कौन आ, कितने टाइम के लिए थे, आपको वो ईयर बताना है। तो born in the year 1931, Padma Bhushan को कब मिला था? 1981 में। और ये इंडिया के प्रेसिडेंट कब से कब तक थे? 2002 to 2007। Now next exercise is fill in the blanks. अब आपको ये फिल ब्लैंक्स दिए, आपको इनको फिल करना है सेंटेंस को पढ़ पढ़ के, ठीक है। First one is Mother Teresa worked as a dash at a at a high school in. तो मदर टेरेसा ने क्या किया था? एक प्रिंसिपल के रूप में इन्होंने काम किया था, ठीक है। कहाँ पे? कोलकाता के हाई स्कूल में। The home open for the destitutes by Mother Teresa is, Mother Teresa ने कौन सा होम ओपन किया था, उसका नाम क्या था? निर्मल हृदय।
Dash and dash were Mrs Indira Gandhi parents. अब इंदिरा गांधी के पेरेंट्स के नाम लिखना है, ठीक है। तो इनके पिता का क्या नाम था? जवाहर लाल नेहरू। और इनकी माता के क्या नाम था? मदर का क्या नाम था? इनके मा-, इनके मदर का नाम था Kamala Nehru. Indira Gandhi two sons were dash and dash. Indira Gandhi के दो, अ, बेटे थे, उनका क्या नाम था? उनका नाम था राजीव गांधी एंड दूसरा is Sanjay Gandhi. Doctor A P J Abdul Kalam was born at, Abdul Kalam का जन्म कहाँ पे हुआ था? रामेश्वरम में, ठीक है, Rameswaram, a small village in Tamil Nadu, ठीक है, ये तमिलनाडु का एक छोटा सा गाँव है वहाँ पे। Next exercise is state whether the following statements are true और फॉल्स। आपको स्टेटमेंट्स पढ़ने हैं, फिर आपको बताना है ये स्टेटमेंट्स ट्रू हैं या फॉल्स है। अगर ट्रू है तो आप उसके आगे टी लिखेंगे, अगर फॉल्स है तो उसके आगे एफ लिखेंगे, ठीक है। Indira Gandhi was assassinated, assassinated on thirty first October nineteen eighty four. तो ये आपका सेंटेंस ट्रू है, ठीक है। इंदिरा गांधी की हत्या थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1984 को ही हुई थी। Doctor A P J Abdul Kalam was the first scientist to occupy the Rashtrapati Bhavan. तो ये भी आपका स्टेटमेंट क्या है? True. Next is Mother Teresa became an Indian citizen in 1950। तो ये आपका फॉल्स है स्टेटमेंट, ठीक है। 1962 में बनी हुई, बनी थी Indian citizen. Indira Gandhi was the six prime minister of India. तो ये सेंटेंस भी आपका स्टेटमेंट आपका फॉल्स है क्योंकि वो फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर थी, ठीक है। Mother Teresa open Nirmal Hriday a home for the dying destitute in Kolkata in 1952। तो आपका ये स्टेटमेंट क्या है? उन्होंने निर्मल हृदय कब खोला था कोलकाता में? 1952 में। तो आपका ये स्टेटमेंट ट्रू है, ठीक है। So thank you class.